नमस्कार दोस्तों, Joe Biden के राष्ट्रपति बनने के बाद पहला मेजर क्राइसिस हमें यहां पर देखने को मिल रहा है, क्योंकि कल ही वेडनेसडे को Joe Biden ने डायरेक्टली बोला है कि Russia के जो प्रेसिडेंट हैं Vladimir Putin, वो एक किलर हैं, एक हत्यारे हैं। यहां पर आप न्यूज देख सकते हो, अल जजीरा का आर्टिकल है, Putin is a killer, Russia to pay for election meddling. तो यहां पर दो मुद्दा है, एक तो उनको किलर बोला गया है, दूसरा यहां पर कहा गया है कि इलेक्शन के अंदर उन्होंने कुछ प्रॉब्लम क्रिएट की है जिसकी वजह से उनको यहां पर एक प्राइस पे करना पड़ेगा। तो ये पूरा मामला है क्या, इसको लेकर Russia का क्या जवाब आया, इन सबको एनालाइज करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और जैसा कि आपको पता है कि यूपीएससी का नोटिफिकेशन आ चुका है, आप अपनी प्रिपरेशन को मजबूत करने के लिए इस बार के exam के लिए, अगले exam के लिए यहां पर आप studyIQ का यूपीएससी कोर्स परचेज कर सकते हैं, जहां पर आपको सभी कुछ कॉम्प्रिहेंसिव वे में एक जगह उपलब्ध हो जाएगा। तो आइए देखते हैं, सबसे पहले समझते हैं कि हुआ क्या है, हम क्यों इस पर्टिकुलर टॉपिक को डिस्कस कर रहे हैं। वेडनेसडे को यहां पर क्या हुआ कि Russia ने उनके जो एम्बेसडर हैं, जो envoy होते हैं दूसरे कंट्री के अंदर, तो यूएस के अंदर जो एम्बेसडर थे उनके, उनको वापस बुला लिया मॉस्को। क्यों बुलाया? क्योंकि Joe Biden ने यहां पर उनको पुतिन को, Vladimir Putin को डायरेक्टली कह दिया है कि वो हत्यारे हैं, किलर हैं, and he has to pay a price for election meddling. तो इन सारी चीजों को देखते हुए आप कह सकते हैं कि पहला मेजर डिप्लोमेटिक क्राइसिस है जब से Joe Biden यहां पर राष्ट्रपति बने हैं ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जनवरी से। यहां पर आप देख सकते हो कि ये जो बाइडन ने बयान दिया है कि वो किलर हैं, वो क्यों बोला उन्होंने? क्या वो डायरेक्टली व्हाइट हाउस से निकलकर अचानक से आ गए और बोल दिया कि वो किलर है? नहीं, यहां पर क्या हुआ, एबीसी न्यूज को वो एक इंटरव्यू दे रहे थे और इस इंटरव्यू में उनसे पूछा गया कि रिसेंटली एक इंटेलिजेंस रिपोर्ट आया है यूएस का, मैं आपको बताऊंगा इस रिपोर्ट के बारे में आगे, कि ये जो रिपोर्ट आया है उसमें डायरेक्टली इल्जाम लगाया गया है कि 2020 में जो यूएस के अंदर इलेक्शन हुआ था राष्ट्रपति का नवंबर में, यहां पर जो Vladimir Putin है उन्होंने डोनाल्ड ट्रंप को प्रमोट किया है और जो Joe Biden है उनकी कैंडिडेसी को एक तरह से लोअर करने की कोशिश की है, मतलब कि हार्म करने की कोशिश की है जो जो, Joe Biden है और डोनाल्ड ट्रंप को बूस्ट करना चाहा है, प्रमोट करने की कोशिश की है। ऐसा एक रिपोर्ट आया है। इस रिपोर्ट को लेकर आपका क्या कहना है? और इसी के जवाब में यहां पर Joe Biden ने कहा कि he will pay a price. तो उनका एक जवाब था he will pay a price, मतलब कि यहां पर कुछ ना कुछ आगे वो करने वाले हैं, यूएस यहां पर कुछ स्टेप लेगा। लेकिन ये किलर वाला जवाब कहां से आया? तो बेसिकली आपको याद होगा कि कुछ समय पहले हमने वीडियो भी देखा था इसके ऊपर। यहां पर Russia में क्या हुआ है कि ऑपोजिशन के जो लीडर हैं एलेक्सी नवाल्नी, उनको यहां पर जेल में बंद कर दिया गया है और अभी के लिए करीब ढाई साल के लिए उनको जेल टर्म दिया गया है। बेसिकली क्या हुआ था कि Russia के अंदर उनको एक पॉइजनिंग दी गई थी, उस पॉइजनिंग के बाद वो जर्मनी चले गए अपना इलाज कराने, वो कोमा में भी थे कुछ समय, लेकिन अब जनवरी के महीने में अब यहां पर वापस से जब वो Russia आए, इसको लेकर बहुत सारा जो भीड़ है, जो जो लोग थे उनके सपोर्ट में आ गए। इसको देखते हुए यहां पर जो Russia के प्रेसिडेंट है Vladimir Putin, उन्होंने यहां पर उनको डिटेन कर लिया और रोक लिया और उनको अभी तक जेल के अंदर रखा हुआ है। और इसी के सपोर्ट में आपने देखा होगा बहुत ज्यादा लोग बाहर आ गए थे, गुस्सा हो गए कि यहां पर आप किस तरह से जो अपोजिशन के लीडर हैं एक तरह से उनको आप बंद कर सकते हो। तो इसके जवाब में यहां पर यह कहा कि जो पॉइजनिंग दी गई थी एलेक्सी नवेल्नी को, तो क्या आपको लगता है? तो उन्होंने कहा कि yes he is a killer. उनसे पूछा गया क्या ही इज अ किलर, तो उन्होंने कहा जी हां बिल्कुल ही इज अ किलर. तो I hope कि ये जो दोनों मुद्दा है किलर वाला और he will pay a price, आपको समझ में आ गया होगा। लेकिन यहां पर जो इलेक्शन हुआ था उसके अंदर जो जो इंटरफेरेंस की बात कही गई है, ये रिपोर्ट कहां से आई, ये रिपोर्ट है क्या बेसिकली? तो ट्यूसडे को, एक दिन पहले की बात है, यहां पर office of the director of national intelligence, जो यूएस के अंदर इंटेलिजेंस एजेंसी है, उन्होंने यहां पर यह रिपोर्ट जारी किया और यह कहा, उसमें कंक्लूजन में यही लिखा हुआ है कि मॉस्को ने यहां पर अपना जो मुद्दा है उसको पुश करने की कोशिश की है, इन्फ्लुएंस करने की कोशिश की है, और यहां पर Joe Biden के बारे में झूठी खबरें हैं, गलत खबरें हैं, उसको यहां पर यूएस के मीडिया में प्रचार करने की कोशिश की है। मतलब कि यूएस के मीडिया हो गई, यूएस के ऑफिशियल्स हो गए, जो प्रोमिनेंट पर्सन हो गए यूएस के अंदर, उनके वहां पर उनको जो है एक तरह से गलत गलत खबरें फैलाने की कोशिश की गई है Joe Biden के बारे में। और यहां पर यह कहा गया है कि ट्रंप को उन्होंने बढ़ावा दिया है और इन सब चीजों के बारे में जो Vladimir Putin है उनको इसके बारे में पता था, क्योंकि उन्होंने ही डायरेक्ट किया था कि ऐसा चीज करो। तो ये इंटेलिजेंस की जो रिपोर्ट आई है यूएस के अंदर, इसको लेकर बहुत बड़ा हंगामा हो गया है। और इसी के जवाब में यहां पर जो Joe Biden है उन्होंने कहा कि Russia को यहां पर इसका प्राइस पे करना पड़ेगा। सिर्फ यही वाला इलेक्शन नहीं, इवन जो दो हज़ार का 2016 का जो इलेक्शन है उसमें भी यहां पर इंटेलिजेंस की रिपोर्ट आई थी और बोला गया था कि जो Russia है उसने यहां पर हैकिंग के थ्रू यहां पर जो कैंपेन है उसको इन्फ्लुएंस करने की कोशिश की है। तो ये ऑलरेडी इल्जाम Russia के ऊपर लगातार लगते रहे हैं। तो यहां पर अब फाइनली क्या होता है, क्या जो यूएस है वो एक बड़ा स्टेप लेगा Russia के खिलाफ? क्योंकि आप समझिए, अगर सपोज मैं कह रहा हूं भारत के अंदर इलेक्शन हो रहा है, इसको लेकर यूएस हो गया, चाइना हो गया, अगर वो भारत के इलेक्शन में इंटरफेरेंस कर रहे हैं तो डेफिनेटली यहां पर एक बहुत बड़ी बात आ जाती है। और स्पेशली यूएस जैसे देश के अंदर अगर उसके इलेक्शन के अंदर इंटरफेरेंस करना, तो यहां पर अगेन यूएस की जिम्मेदारी होती है कि क्या वो स्टेप लेता है Russia पर, तो क्या वो सैंक्शंस लगाएगा, क्या लेगा। तो अपने इंटरव्यू के टाइम तो बाइडन ने तो कुछ ऐसा एलेबोरेट नहीं किया, कुछ बोला नहीं कि हम क्या स्टेप लेंगे, लेकिन बताया जा रहा है कि अगले हफ्ते काफी बड़े सैंक्शंस यहां पर लगाए जा सकते हैं मॉस्को के ऊपर। ऑल्दो मैं आपको बता दूं कि यूएस ने ऑलरेडी जो एलेक्सी नवेल्नी वाला मामला है जिसमें पॉइजनिंग दिया गया था उनको, इस मामले में ऑलरेडी चार सीनियर Russian ऑफिशियल्स को इसी महीने स्टार्टिंग के इसी महीने यहां पर सैंक्शंस लगा दिया है कि वो अब यहां पर ट्रैवल नहीं कर सकते। इनफैक्ट वेडनेसडे को ही, कल की ही बात है, यूएस कॉमर्स डिपार्टमेंट ने कुछ जो एक्सपोर्ट्स किया जाता है यूएस से रशिया के अंदर उसके ऊपर भी सैंक्शंस लगा दिया है। मतलब अब वो रशिया के अंदर एक्सपोर्ट नहीं किया जाएगा कुछ आइटम्स के ऊपर, क्योंकि यहां पर जो यूएस है उसने यह भी कहा है कि 2018 में एक और पॉइजनिंग का मामला आया था जहां पर former Russian military intelligence officer को पॉइजनिंग दे दी गई थी। इसको लेकर यहां पर यह वाला जो सैंक्शंस है लगाया गया है। लेकिन जो एलेक्सी नवेल्नी वाला हो गया, और यहां पर अब जो एक बहुत बड़ा मुद्दा सामने आया है कि रशिया ने इन्फ्लुएंस करने की कोशिश की है यूएस के इलेक्शंस को, अब इसको लेकर अगले हफ्ते एक काफी बड़ा सैंक्शंस लग सकता है। इन सारी चीजों को देखते हुए रशिया का क्या रेस्पॉन्स था, तो आप यहां पर देख पाओगे रशिया का अभी के लिए क्लियर कहना है कि ये जो पूरा इंटेलिजेंस रिपोर्ट आया है इसमें कोई भी सब्सटैंटिव एविडेंस नहीं है, किसी भी तरह का फाउंडेशन नहीं है, हम इसको पूरी तरह से मना करते हैं। और यहां पर रशिया ने एक तरह से वार्निंग दे दिया कि अगर आप फर्दर सैंक्शंस लगाओगे तो यूएस और रशिया का जो रिलेशन है वो और बुरा हो जाएगा और आगे चीजें शायद ठीक ना हो। और इसको देखते हुए रशिया ने अभी के लिए क्या किया है कि यूएस के अंदर जो उनके envoy हैं, जो एम्बेसडर होते हैं, उनको बुला लिया है। और यहां पर आप देख सकते हो क्लियरली लिखा हुआ है कि उनके एम्बेसडर जो हैं जिनका नाम है एनाटोली एंटोनोव, उनको यहां पर बुलाया गया है मॉस्को, ताकि ये जो मूव चला गया है यूएस के द्वारा, ये जो इल्जाम लगाया जा रहा है डायरेक्टली, इसको लेकर आगे कैसे बढ़ना है, इसको लेकर डिस्कस करने के लिए यहां पर रशिया ने अपने एम्बेसडर को बुला लिया है। अभी के लिए मैं बता दूं कि यूएस ने अपने एम्बेसडर को नहीं बुलाया है, वो रशिया के अंदर ही है। इनफैक्ट रशिया के जो डेप्यूटी फॉरेन मिनिस्टर हैं उन्होंने मीडिया के अंदर बयान यह भी दिया है कि ये जो पूरी जिम्मेदारी है कि आगे यूएस और रशिया का रिलेशन कैसा होगा, इसकी पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी अब यूनाइटेड स्टेट्स के ऊपर है। क्या वो फर्दर सैंक्शंस लगाती है तो फर्दर यहां पर जो टेंशन हैं वो आपको दोनों देशों के बीच में देखने को मिल सकते हैं। मैं आपको बता दूं कि रिसेंटली यहां पर दोनों देश के बीच में जो टेंशन हैं वो बढ़ते गए हैं। स्पेशली यहां पर मैं आपको एग्जांपल बताऊं कि बाइडन जब जीत कर आए थे तो यूजुअली क्या होता है कि सबसे बातचीत होती है। जो पुतिन थे, Vladimir Putin, he was the last person to congratulate Joe Biden, ठीक है, तो ये एक एग्जांपल है। इसके अलावा यहां पर रिसेंट मंथ में जो एलिगेशंस लग रहे हैं हैकिंग के, जो साइबर क्राइम वगैरह से रिलेटेड, प्लस यहां पर यूएस का जो डिमांड आया है नवलनी को छोड़ दो, जेल से हटा दो, इस सारी चीजों के परिस्थिति में आप कह सकते हो कि रिसेंटली जो टेंशन हैं दोनों देश के बीच में यहां पर बढ़ते हुए हमें देखने को मिल रहे हैं। तो लेट्स सी कि आगे किस तरह से चीजें टर्न आउट होती हैं, बट आई होप इस वीडियो के माध्यम से जो प्रेजेंट में कॉन्टेक्स्ट है सब कुछ आपको क्लियर समझ में आ गया होगा। जाने से पहले यहां पर एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन लेकर आया हूं। आपको पता है आज के डेट में तो हम काफी सुनते हैं इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल्स, लेकिन मैं आपको बता दूं 1958 में सबसे पहली बार रशिया ने इसको बिल्ड किया था, प्लेस कर दिया था। तो इसके रिस्पॉन्स में यहां पर आपको बताना है कि यूनाइटेड स्टेट्स ने भी एक साल के बाद जो इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल्स बनाया था उसका क्या नाम था, यहां पर क्या आप मुझे बता सकते हो? और इसका जो राइट आंसर है आपको पता ही, हमेशा की तरह आपको मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, अगर आप सोशल मीडिया पर नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से आप इसका राइट आंसर ले सकते हैं। मैं कई सारे एमसीक्यूज डालता रहता हूं यहां पर स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेस करना चाहते हैं, study I Q ऐप पर जा सकते हैं। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.